परिचाए, आज डिनर बहुत स्वादिश्ट है और मैं इसका बहुत अच्छी तरह से आनंद ले रहा हूँ। ठीक है, तुमुझे बताओ, चीनी और नमक के कड़ों की सनचनाएं अलग-अलग क्यों होती हैं। इसका कारण अलग-अलग घटक कड़ हो सकते हैं। बेटे, तुम्हारा उत्तर सही है, लेकिन उचित नहीं है। मैं तुम्हें बताऊंगा। प्रतेक सनचना इन कड़ों के बीच रासायनिक आबंध की प्रकृती पर निर्भर करती है। चीनी के अणों में सहसैयोजक आबंध होते हैं, जबकि नमक के अणों में आइनिक आबंध होता है। ठीक है पिताजी, मैं कारण जान गया हूँ और मैं इसके बारे में थोड़ा और जानना चाहता हूँ। चात्रू, आज हम रासायनिक आबंध और आणविंक सनचना की बारे में और अधियन करेंगे। उत्तेशे। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। रासायनिक आबंध का वड़न करना। अश्टक नियम और लुईस प्रतीकों को समझना। आयनिक आबंध का वड़न करना। आयनिक आबंद को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जानना, आयनिक योगिकों के गुणों की व्याख्या करना, आबंद प्राचलों का वड़न करना, अनुनाद सनचना का वड़न करना और आबंद ध्रुनवनता के बारे में जानना. परिभाशा सह संयोजक आबंध, उप सह संयोजक आबंध, धात्विक आबंध, हाइडोजन आबंध और वांडरवॉल बल, रासायनिक आबंध की कौसेल लुईस अवधारणा परवानों सनचना के क्षेत्र में हुए विकास ने संयोजक आबंध के विभिन सिध्धानतों के लिए आधार प्रदान किये इस सिक्षेत्र में प्रारंबिक योगदान डेवली कौसेल और जी अन लुईस ने सन 1916 में दिया सर्वप्रतम संयोजकता की कुछ तर्ग संगत व्याख्या प्रदान करने वालों में वे पहले थे जो उतक्रिस्ट गैसों की अक्रियता पर आधारित थी अश्टक नियम नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणू रासायनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणू अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का विन्यास प्राप्त कर ले वे ऐसा इलेक्ट्रोनों के इस्थानांत्रन द्वारा अथवा इलेक्ट्रोनों के आपसी सह भाजन द्वारा करते हैं लुईस प्रतीक इन संकेतों के अनुसार तत्व का प्रतीक नाभिक तथा भीतरी कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन प्रतीक को घेरे बिंदूओं द्वारा निरुपित किये जाते हैं बिंदूओं की संख्या सहियो जगता इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाती है तत्व की सामाने संख्या की बराबर या आठ माइनस बिन्दों की संख्या होती है उधारन के लिए लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन और कारबन की सामाने संख्या क्रमशा एक, दो, तीन और चार है जबकि नाइट्रोजन, आक्सीजन, फ्लोरीन और नियोन की आठ माइनस बिंदूं की संक्या है, अर्थात करमशा 3, 2, 1 और 0 है. लुईस प्रतीक पर आधारित उधारण आईए लुईस प्रतीकों पर आधारित एक उधारण लें. उध्क्रिष्ट गैस विन्यास के साथ आईनों के निर्मान हेतु, मैगनीशियम से फ्लोरीन परमाणों तक, इलेक्ट्रोनों के इस्थनांतरन को दर्शाने के लिए लुईस इलेक्ट्रोन बिंदू प्रतीकों का उप्योग करें. आईए हल देखें. परमाणों के लिए लुईस प्रतीक हैं. आइनिक आबंद आइनिक आबंद को वरीत आवेशित आइनों को बांधने वाले आकरशन के इस्थिर वैद्युत बल के रूप में परिभाशित किया जाता है। आइनिक आबंद निर्मान के दौरा आइनिक आबंद का विर्चन निमनलिखित तीन चरणों में होगा। प्रथम चरण गैसिये धनाइनों का विर्चन इस चरण के लिए आविशक उर्जा आइनन उर्जा कहलाती है। दूसरा चरण गैसिये रनाइनों का विर्चन इस चरण से मुक्त होने वाली उर्जा इलेक्ट्रोन बंधुता कहलाती है। तीसरा चरण विप्रीत आविश्यत आइनों की पैकिंग नियचन आइनिक ठूस बनाती है। इस चरण में मुक्त होने वाली उर्जा जालक उर्जा कहलाती है। अब इस थिर आइनिक आबंध के लिए कुल मुक्त उर्जा आविशक उर्जा से अधिक होनी चाहिए। इस थिर आइनिक आबंध के लिए दशाएं हैं। पर्माणू बनाने वाले धनायन की आइनन उर्जा कम होनी चाहिए। पर्माणू बनाने वाले धनायन की इलेक्ट्रोन बंधता उच्च होनी चाहिए। जाला कूर्जा उच्छ होनी चाहिए. आइनिक आबंद और सहसेयोची आबंद के बीच अंतर. आइनिक आबंद एक परमाणू से दूसरे परमाणू तक इलेक्ट्रोन के इस्थानांतरन द्वारा बनता है, जबकि सहसेयोची आबंद परमाणू के बीच परस पर सहभाजन द्वारा बनता है. आयनिक आबंद प्राया धात्विक और अधात्विक पर्माणों के बीच मौझूद होता है। आयनिक आबंद विपरीद आवेशों के आवेशित कड़ों को बांधे रखता है। कारक जो आयनिक आबंद के विडजन का साथ देते हैं और इसकी समर्द का भी निर्धारन करते हैं निमने हैं। आयनिक आबंद के विडजन में धात्विक पर्माणों इलेक्ट्रोन त्याग कर धनाइन बनाता है। इस प्रक्रिया के लिए आवेशक उर्जा आयनन उर्जा के बराबर होती है। आयनन उर्जा का मान जितना कम होता है पर्माणों की धनाइन बनाने की प्रावरित्थी उतनी ही अधिक होती है। इलेक्ट्रोन बन्धुता ये उर्जा तम्मुक्थ होती है जब कैसी पर्माणों एक रिणात्म कायन बनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं। इस प्रकार, इलेक्ट्रोन बंधुता का मान परमाणों को रिणाइन बनाने की प्रावरित्ती प्रधान करता है। इलेक्ट्रोन बंधुता का मान जितना अधिक होता है, परमाणों की रिणाइन बनाने की प्रावरित्ती उतनी ही अधिक होती है। जाला कूर्जा एक बार जब गैसीय आयन बनते हैं तो विपरीत आवेशों के आयन एक दूसरे के निकटा जाते हैं और एक निश्चित जया मितिय पैटरन में त्री विमिय पैक होकर आयनिक क्रिस्टल बनाते हैं यह प्रक्रिया उर्जा की मुक्ति के साथ पूरी होती है जिसे जालक उर्जा कहते हैं। इस प्रकार जब आइनिक ठोस का एक मौल गैसीय आईनों के निविट संकुलन दोरा बनता है तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मातरा को जालकॉर्जा के रूप में परिभाशित किया जाता है। जाला कूर्जा का परिमान निमनलिखित कारकों पर निर्भर करता है। आइनों का आकार आइनों का आकार जितना छोटा होता है अंत्रा नाभिक दूरी भी उतनी ही कम होती है। और अंत्रा आइनिक आकर्शन उतना ही अधिक होगा, इसलिए जाला गूर्जा का परिमाण भी अधिक होगा। आइनों पर आवेश आएनों पर आवेश का परिमार जितना अधिक होगा, आकर्षन बल उतना ही अधिक होगा, और जालक उर्जा का मान भी अधिक होगा आएनिक योगिकों के गुण आइनिक योगिकों के समाने गुण निम्न है। ये ठोस अवस्था में विद्यूत के कुछ आलग होते हैं, लेकिन गलित या गुलित अवस्था में विद्यूत के सुचालग होते हैं। आइनिक योगिकों के बीच की रासाइनिक अभी क्रियाएं अपने जलिये फिलियनों में सुसज्जित आइनों के बीच संयोजन में शामिल होती हैं। ऐसी अभी क्रियाएं आइनिक अभी क्रियाएं कहलाती हैं। प्राया आइनिक यौकिक क्रिस्टलिय ठोसों के रूप में होते हैं। इनका गलनांक और कोथनांक अधिक होता है। इसका कारण विपरीत आवेशित आइनों के बीच बहुत शक्तिशाली स्थिर वैद्यतबल है। ये जल और अनिध्रुविये विलाइकों जिनका परावेद्यतांक अधिक होता है। इनमें घुलनशील होते हैं। ये अध्रुविये विलाइकों में अघुलनशील होते हैं। आबंद लंबाई और आबंद कौन। आबंध लंबाई इसे किसी अनू में दो आबंधित पर्माणों के नाबिक के बीच की सामय अवस्थादूरी के रूप में परिभाशित किया जाता है। संयोजी कोश सहित पर्माणों का समग्र आकार निरुपित करती है। आबंध कोण इस किसी अनू आयन के केंद्रिय पर्माणों के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रोन युक्म को धारण करने वाले और भी टलों के बीच कोण के रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध कोण को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है। आबंध एन्थेलबी और आबंध कोटी। आबंध एन्थेलबी इसे गैसी अवस्था में दो पर्माणों के बीच एक मोल के विशिष्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आविशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध एन्थेलबी का मात्रक किलोजूल प्रतिमोल है। आबंध कोटी किसी अणों में दो पर्माणों के बीच आबंधों की संख्या आबंध कोटी कहलाती है। आबंध कोटी के बढ़ने के साथ साथ आबंध एन्थेलबी बढ़ती है और आबंध लंबाई घटती है। अनुनाद संदचना एक से अधिक लुई सूत्रों द्वारा जिसमें से कोई भी यौकिक के अवलोकन किये गए सभी गुणों की व्याख्या करने में सक्षम है निरूपित किया जा सकता है तो अनु की वास्तविक सनचना विबन लुई सूत्रों का मत्यवर्ती होती है और ये अनुनाद संकर कहला आबंधों की धृवता आइनिक आबंध में धनायन इलेक्ट्रोंिक घनत्व को अपनी तरफ प्रतिकरशित करके रणायन के इलेक्ट्रों अब्र को धृवित करते हैं इसके कारण आइनिक आबंध में सह संयोजक लक्षन विक्सिद होते हैं धनायन का आकार जिदना छोटा होता है, इसकी ध्रुवनक्षमता उतनी ही अधिक होती है। इसकी ध्रुवनक्षमता उतनी ही अधिक होता है। क्योंकि चलायमान इलेक्ट्रोन एक साथ अनेक अश्टियों द्वारा आकर्शित किये जाते हैं। जबकि शहसेयोजकाबंध मस्भूत आबंद होता है। क्योंकि आबंदिद इलेक्ट्रौन युक्म दो नाविकों द्वारा मस्भूती से आकर्शित किये जाते हैं। क्या आप चानते हैं। धात्विक आबंध में पर्वाणों की बड़ी संख्या अपने इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर देती है। वे मुग्द इलेक्ट्रॉनों और धनात्मक नाबिकों के बीच आकर्शन त्वारा जालक में एक साथ संगटित होते हैं। अनुनाद संकर और अधिक स्थाई अनुनादी रूप के बीच उर्जा का अंतर अनुनाद उर्जा कहलाता है। शुद्ध आइनिक आबंधन माजूद है ये ग्यात नहीं है। सभी आइनिक योगिकों में सह संयोजक आबंधन की कोटी होती है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। लुईस प्रतीक संकेतों में तत्व का प्रतीक, नाभिक तथा भीतरी कोश में इलेक्टरौनों को दर्शाता है। बाहरी कोश के इलेक्टरौन प्रतीक को घेरे बिंदूँं द्वारा निरूपित किये जाते हैं। आएनिक आबंद को वरीत आविशित आइनों को बांधने वाले आकर्शन के स्थिर वैदुद बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जालक उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है। दो पर्माणों के बीच एक मूल के विशिस्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आविशक उर्जा की मात्रा की रूप में परिभाशित किया जाता है। परिचय इसलिए सभी सजीव प्रणालियां हाइड्रोजन आबंधन पर निर्बर हैं। चात्रों आप लोग इस बारे में और अधिक जानने के लिए उत्सुखोंगे। आज हम इस बारे में अपने अध्याय, रसाइनिक आबंधन और आणविक सनरचना में और अधिक अध्यन करेंगे। उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। VSEPR सिद्धांत की व्याख्या करना संयोजक्ता आबंध सिद्धांत का वर्णन करना संकरण को परिभाचित करना संकरण के प्रकार के बारे में जानना आणविक कक्षक सिद्धांत की व्याख्या करना इलेक्ट्रोनी विन्याज तथा आणविक व्यवहार को समझना कुछ समना भी किये द्वेपरमाणुक अडवों में आबंधन का विश्रेशन करना, हाइड्रोजन आबंधन की व्याख्या करना, संयोजक्ता कक्ष, इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्शन, VSEPR सिध्धान्त VSEPR सिध्धान्त, विबिन अडवों के जमितिय आकार की साधारन व्याख्या करता है अडवों के केंद्रिय परमाणू में दो प्रकार के इलेक्ट्रॉन युग्मों हो सकते हैं वे इलेक्ट्रॉनों के आबंध युग्मों और इलेक्ट्रॉनों के एकाकी युग्म है इस सिद्धांद के मुख्य बिंदू है केंद्रिय परमाणू के चारू और स्थित इलेक्ट्रॉन युग्म एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं अडू की जमितिय और आकार केंद्रिय परमाणू के संयोजक्ता कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्मों की संख्या पर निर्भर करता है दो एकाकी युग्मों के बीच प्रतिकर्षण अन्योन्य क्रियाएं दो आबंध युग्मों के बीच या एक एकाकी युग्म और एक आबंध युग्म के बीच होने वाली अन्योन्य क्रियाओं से भिन्न होती है VSEPR सिद्धांत के अनुसार अणवों की संरचना कुछ सरल अणवों के आकार के निम्न प्रकार है AB प्रकार इस प्रकार के अणू सदेव रैखिक होते है AB2 प्रकार इस प्रकार के अणू में केंद्री परमाडू में केवल दो आबंध युग्म इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये इलेक्ट्रॉन युग्म नियूनितम उर्जा प्राप्त करने के लिए एक दूसरे को प्रतिकर्शित करेंगे और 180 अंश के कोण पर बने रहेंगे. AB 3 प्रकार AB 4 प्रकार AB 5 प्रकार AB 6 प्रकार AB 5 प्रकार AB 5 प्रकार AB 5 प्रकार AB 6 प्रकार चुकि S कक्षकों को छोड़ कर सभी अन्य कक्षकों में दिशात्मक गुड़ होता है समान उरजाओं वाले दो उपकोशों की स्थिती में अधिक दिशात्मक गुड़ वाला उपकोश अतिव्यापन की बड़ी सीमा दर्शाता है S कक्षक अतिव्यापन केवल सिरेवार अतिव्यापन दर्शाता है P कक्षक सिरेवार तथा पार्श्व अतिव्यापन दोनों दर्शाता है सिरेवार अतिव्यापन में अतिव्यापन शेत्र पार्श्व अतिव्यापन से अधिक होता है इसलिए सिरेवार अतिव्यापन के कारण मस्बूत आबंध निर्मित होता है सहसंयोजी आबंध के प्रकार अतिव्यापनों के प्रकार के आधार पर सहसंयोजी आबंध को दो प्रकार में वर्गी कृत किया जा सकता है सिग्मा आबंध तथा पाई आबंध सिग्मा आबंद साथ अतिव्यापन करता है. इस प्रकार के अतिव्यापन में कोई दिशात्मक लक्षन नहीं होता है. S-P अतिव्यापन सिग्मा आबंद एक पर्मानू की S कक्षक और दूसे पर्मानों की P कक्षक के बीच अतिव्यापन के कारण निर्मित हो सकता है. इस प्रकार का अतिव्यापन HF अणू के निर्माण के दौरान होता है। इस प्रकार के अतिव्यापन में दिशात्मक लक्षण होते हैं। P-P अतिव्यापन F2 अणू के निर्माण के दौरान एक फ्लोरीन परमाणू का अर्ध भृत P कक्षक दूसरे फ्लोरीन परमाणू की अर्ध भृत P कक्षक पर अतिव्यापन करता है। इन प्रकार के अतिव्यापन में दिशात्मक लक्षन भी होते हैं। पाई आबंध पाई आबंध अंतर नाभिकिये अक्ष की लंबवद दिशा के साथ दो परमाणविक कक्षकों के बीच पार्श्व अतिव्यापन के कारण निर्मित होते हैं। इस प्रकार का अतिव्यापन केवल दो पी कक्षकों की स्थिती में होता है। अतिव्यापन शेत्र कम होने के कारण पाई आबंध एक कमजोर आबंध है सिग्मा आबंध और पाई आबंध के बीच अंतर सिग्मा आबंध परमाणु कक्षक के अक्षिय अतिव्यापन द्वारा निर्मित होता है, जबकि पाई आबंध परमाणु कक्षकों के पार्ष अतिव्यापन द्वारा निर्मित होता है सिग्मा आबंद SS, SP या PP कक्षकों के अतिव्यापन से निर्मित हो सकता है जबकि पाई आबंद में केवल P कक्षकों का अतिव्यापन शामिल है सिग्मा आबंद अधिक प्रबल होता है क्योंकि अतिव्यापन की सीमा अधिक होती है जबकि पाई आबंध कमजोर होता है क्योंकि अतिव्यापन कम सीमा तक होता है सिग्मा आबंध में आणवे कक्षक अंतर नाभे किये अक्ष के चारों ओर सम्मित होता है और एकल आवेशित अभ्र का बना होता है जबकि पाई आबंद में आणविक कक्षक अनसतत होती है और परमाणूओं के समतल के उपर और नीचे दो आवेशित अभर्व का बना होता है सिग्मा आबंद अकेले या पाई आबंद के साथ दो परमाणूओं के बीच मौजूद हो सकता है जबकि पाई आबंद सदैव सिग्मा आबंद के साथ साथ दो परमाणूओं के बीच मौजूद होता है अनू का आकार केंद्री परमाणू के चारों और सिग्मा की रूप रेखा द्वारा निर्धारित किया जाता है जबकि पाई आबंध आकार में कोई योगदान नहीं करता है, हाला कि वे अडू की विमाओं को रुपांतरित करते हैं। संकरण या आबंध के समय लगभग समान उर्जावाले और समान पर्मानू से संबंधित पर्मानू कक्षकों के अंतह मिश्रण की प्रक्रिया है, जिनका उपियोग अंतह मिश्रण के लिए किया जाता है। संकरण के विभिन प्रकार निम्मन लिखित है। SP संकरण इस प्रकार के संकरण में 1S और 1P कक्षक का मिश्रण शामिल है, जिसके परिणाम स्वरूप दो समतुल्य SP संकर कक्षकों का निर्मान होता है। SP दो संकरण इस संकरण में तीन संबतुल्य SP2 संकरिक कक्षकों के निर्माण के क्रम में 1S और 2P कक्षक शामिल होते है SP3 संकरण इस प्रकार के संकरण में संबतुल्य उर्जा और आकार वाले 4S-P संकर कक्षकों का निर्मान करने के लिए संयोजक्ता कक्ष के 1S कक्षक और 3P कक्षकों का सम्मिश्रण शामिल है उदाहरण आये संकरण पर आधारित एक उदाहरण लें निम्न लिखित अडवों में प्रत्येक कारवन परमानू द्वारा कौन सी संकर कक्षकों का उप्योग किया जाता है आईए हल देखें इस अडवों में कारवन परमानू S-P 3 संकरण का उप्योग करता है इस अडू में कार्बन पर्मानू, SP2 और SP3 संकरण का उपयोग करता है आणविक कक्षक सिध्धान्त आणविक कक्षक सिध्धान्त में कक्षक अणू के लिए पूरी तरह से तयार रहते हैं यह कक्षक एक निश्चित सामी दूरी पर स्थित सभी संयो करने वाले पर्मानू की नाभिक के बने होते हैं इस प्रकार पर्माणु कक्षक एकल केंद्रिय जबकि आणविक कक्षक बहु केंद्रिय होते हैं। आणविक कक्षक लगभग समान उर्जा और उप्युक्त समिमित वाले पर्माणु कक्षकों के संयोजन से बनते हैं। आणविक कक्षकों की संख्या संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की संख्या के बराबर होती है। निर्मित नए आणविक कक्षकों में से आधे निम्न उर्जावाले और शेश आधे उच उर्जावाले होते हैं। आणविक कक्षक पावली के अपवर्जन सिद्धान्द और हुंड के नियम का पालन करते हुए आफबाव नियम के अनुसार भरे जाते हैं परमाणु कक्षकों का रैखिक संयोग L.C.A.O श्रोडिंगल तरंग समिकरन के अनुसार एक परमाणु कक्षक को इसके तरंग फलन जाई के रूप में निरूपित किया जा सकता है जो त्रिविमिय इलेक्ट्रॉन तरंग के आयाम के समान होता है दो परमाणु कक्षकों का रैखिक संयोग व्यक्तिगत परमाणु के दो परमाणु कक्षकों के योग या अंतर द्वारा किया जाता है यदि A और B दो पर्माड़ों में एक एलेक्ट्रॉन है तो उनका तरंग फलनक्रमश जाई A और जाई B द्वारा निरूपित किया जाता है और सासायोजक अणू A B के आणविक कक्षकों को निम्न द्वारा निरूपित किया जा सकता है जाई B बराबर जाई A धन लेम्डा जाई B जाई A बराबर जाई A घटा लेम्डा जाई B जहां जाई B बराबर आबंधन आणविक कक्षक जाई A बराबर प्रति बंधन आणविक कक्षक लेम्डा अणू A B के आणशिक आयनिक गुण को निरूपित करता है आबंधन आणविक कक्षक की उर्जा पर्माणुक कक्षकों से कम होती है क्योंकि इलेक्ट्रोनों के बीच आकर्षन अधिक होता है प्रतिबंधन आणविक कक्षक की उर्जा पर्माणुक कक्षकों से अधिक होती है क्योंकि इलेक्ट्रोनों के बीच आकर्षन कम होता है सिग्मा आण्विक कक्षक अणू का इलेक्ट्रोनी विन्यास कहलाता है आबंध कोटी आबंध कोटी को आबंधी तथा प्रती आबंधी कक्षकों में उपस्थित इलेक्ट्रोनों की संख्या के बीच अंतर के आधे के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध कोटी का धनात्मक मान अणु के स्थायत्व को प्रकट करता है और एक रिणात्मक या शून्य आबंध कोटी दर्शाती है कि अणु अस्थाई है या अणु किसी भी तरह से नहीं बनेगा उच्च आबंध कोटी, उच्च आबंध विखंडन उर्जा और छोटी आबंध लंबाई को दर्शाती है आबंध कोटी अडु में सहसंयोजी आबंधों की संख्या दर्शाती है अडुओं के कुछ गुण अणु का स्थाईत्व पूर्ण आबंध कोटी का मान एक, दो या तीन है, तो उसमें क्रमशह, एकल, द्वी, अत्वा त्री आबंध होंगे आबंध लंबाई किसी अडू में दो परमाणों के बीच आबंध कोटी को आबंध लंबाई की सनिकट माप के रूप में लिया जा सकता है आबंध कोटी बढ़ने पर आबंध लंबाई घटती है चुम्ब कीय स्वभाव यदि किसी अडू के इलेक्ट्रोनी विन्यास में अयुगमित इलेक्ट्रॉन है, तो अडू अनुचुम्ब कीय होगा और यदि इसमें केवल युगमित इलेक्ट्रॉन है, तो अडू प्रतिचुम्ब कीय होगा कुछ समना भी किय द्विवपरमाणुक अडवों में आबंधन हाइड्रोजन अडू आबंध कोटी का मान एक होता है अडू स्थाई और प्रतिचुम्ब कीय होता है हीलियम अणू, हीटू, आबंध कोटी का मान शून्य होता है अडू अस्थाई और प्रतिचुम्ब कीय होता है ओक्सीजन अणू, ओटू, आबंध कोटी का मान दो होता है अणू स्थाई और अणू चुम्ब कीय होता है सहसंयोजी आबंधों की संख्या बराबर दो नाइट्रोजन अणू N2 आबंध कोटी का मान तीन होता है अणू स्थाई और प्रती चुम्बकिय होता है सहसंयोजी आबंधों की संख्या बराबर तीन हाइड्रोजन आबंधन या एक अणू के सह संयोजी आबंधित हाइड्रोजन पर्मानू और दूसरे अणू के विद्युत रिनात्मक पर्मानू के बीच लगने वाला आकर्शनबल है या आबंध तब बनता है जब हाइड्रोजन परमाणू सीधे उच्विद्युत रिणात्मक परमाणू से जुड़ा होता है। आबंध को dotted रेखादवारा दर्शाते हैं। अधिक प्रभावी हाइड्रोजन आबंधन के लिए हाइड्रोजन परमाणू को छोटे आकार तथा उच्विद्युत रिणात्मक परमाणू से जुड़ा होना चाहिए। हाइड्रोजन आबंध आयनिक, सहसयोजी, दाता और धात्विक आबंध से कमजोर होता है। लेकिन वंडरवाल बलों से मजबूत होता है। हाइड्रोजन आबंध के प्रकार हाइड्रोजन आबंध दो प्रकार के होते हैं। अंतरा अणुक हाइड्रोजन आबंध। हाइड्रोजन आबंधन जो सामान या अलग-अलग पदार्थों के बीच बनते हैं, अंतरा अणुक हाइड्रोजन आबंध कहलाते हैं, या अडवों के सहचर्य, गलनांक और क्वतनांक में व्रिद्धी, आडविक पदार्थ जैसे अलकोहॉल, शरकरा और शहद की जल में विलेयता का कारण है। अंतर अडुक हाइडरोजन आबंध। हाइडरोजन आबंधन जो समान अडवों में बनता है, अंतर अडुक हाइडरोजन आबंधन कहलाता है। ओ नाइट्रोफिनॉल, सैलिसलिक अमल, अंतर अणुक हाइड्रोजन आबंधन के कुछ उधारण है। क्या आप जानते हैं? सहसंयोजी यौगेक, सामान्यतह, जल में अविले या कम विले होते हैं। प्रिथक हिलियम परमाणों की उर्जा उस तंतर से कम होती है जब वे एक दूसरे के निकट आते हैं। वे प्रिथक होना पसंद करते हैं और एचीदो अणु नहीं बनाते हैं। वाटर स्ट्राइडर या स्केटर बग गती करने के लिए हाइड्रोजन आबंध द्वारा निर्मित जल के प्रिष्ठ तनाव का उपियोग करते हैं। सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोराएं। अडू की जमितिय और आकार केंद्रिय परमाणू के संयोजक्ता कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्मों की संख्या पर निर्भर करता है। दो एकल युग्मों के बीच प्रतिकर्शन अन्योन्य क्रियाएं दो आबंध युग्मों के बीच अन्योन्य क्रियाओं या एक एगल युग्म और एक आबंध युग्म के बीच की अन्योन्य क्रियाओं से भिन्न होती है। संयोजक्ता आबंध सिध्धांत के अनुसार सहसंयोजक आबंध दो परमाणू कक्षकों के बीच परस पर अतिव्यापन के कारण बनते हैं। संक्रण आबंध के समय लगभग समान उर्जावाले और समान परमाणू से सम्बंधित परमाणू कक्षकों के अंतह मिश्रण की प्रक्रिया है जिससे समान आकार और उर्जाओं वाले कक्षकों के दूसरे सम्हूं बनते हैं। समान आकार और समुंद झाले क्षकम के दो가지। समान आकार और उर्जाओं के दिर आके दोंदित वाले और समय लगभभभभ़गद